Hey, welcome back to Alliance IAS Academy. So आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो आंसर राइटिंग के ऊपर होगा। ये आंसर राइटिंग के ऊपर वीडियो क्यों? देखिए, इस लॉकडाउन के टाइम पे जितने भी एस्पिरेंट्स Alliance IAS Academy के हैं वो बहुत ज़्यादा आंसर राइटिंग कर रहे हैं, which is really good thing. और आप लोग मुझे चेक करने के लिए, अपने रिव्यूज़ लेने के लिए आप लोग मुझे भेज रहे हो, ठीक है। सो, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको लग रहा है कि आंसर राइटिंग थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, या फिर उनको ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही है, ठीक है, या फिर वो कर रहे हैं पर रिस्क नहीं ले रहे हैं, या फिर ऐसा सिचुएशन भी है जहाँ पर वो कर रहे हैं बट आप, आपको बेसिक्स का नहीं पता है। तो मुझे लगा कि आंसर राइटिंग के ऊपर वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, ताकि जितनी आपकी मेहनत है वो एक ऑथेंटिक साइड में काम करे, ठीक है। आप बहुत मेहनत कर रहे हो, ठीक है, और वो गलत जगह पर मेहनत चले जाए तो उसका भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। बोलने का मतलब ये है, अगर आप अपना जितना फोर्स है वो दरवाजे पे लगाओगे ना तो दरवाज़ा खुल जाएगा। इन अदर हैंड अगर आप वही फोर्स अप्लाई करते हो टुवर्ड द वॉल, वॉल के ऊपर आप बहुत ज़ोर लगाओगे तो वॉल खुलने वाला नहीं है, ठीक है। इसीलिए मैं कुछ पॉइंट्स आपके सामने लाया हूँ जो शायद आपको हेल्प कर सकती है। इससे पहले कि मैं लेक्चर स्टार्ट करूँ, मैं पहले बता दूँ, जितने भी पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ वो मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। हो सकता है कि आपके पर्सपेक्टिव से कोई चीज़ थोड़ी सी अलग हो जाए तो आप उसको चेंज कर सकते हो as per your own requirement, ठीक है। सो चलिए लेक्चर शुरू करते हैं। So this is me Govind Negi Shom. I am the faculty of economics at Alliance IAS Academy. This is my background. If you want to know more about me, you can pause this video and check it out. Okay, so answer writing है क्या? लिसन, आंसर राइटिंग एक कला है। वो कैसे इवॉल्व होती है? वो टाइम के साथ इवॉल्व होती है। अगर आप बोलोगे कि नहीं, मुझे, मैंने एक चीज़ पढ़ लिया है और इसका आंसर राइटिंग मुझे लगता है कि मैं बहुत ब्रिलियंटली कर लूँगा या फिर कर लूँगी, so you are barking under the wrong tree. तो ये इतना इजी भी नहीं होने वाला है, ठीक है। सो आंसर राइटिंग करने के लिए एक्सपीरियंस की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। सो एक बार में जैसे आप कोई गाड़ी सीखते हो तो उससे पहले आप उसके बेसिक्स सीखते हो, ठीक है, कि एक्सीलेटर क्या होता है, क्लच क्या होते हैं, गियर क्या होते हैं, ठीक है, किस तरीके से आपने इंडिकेटर देने हैं, किस तरीके को आपने गाड़ी को पार्क करना है, राइट, वो सारे बेसिक्स होते हैं। तो आज जो आंसर राइटिंग की मैं आपको वीडियोस बता रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ, यहाँ पर मैं आप लोगों को वो सारे के सारे बेसिक्स बताने की कोशिश करूँगा ताकि आपके आंसर राइटिंग एक ऑथेंटिक वे में काम करे, ठीक है।
सो, हो सकता है कि जो पुराना पुराने प्लेयर्स हैं उनको ये सारे बेसिक्स का पता हो, पर I am sure कि आप लोगों को इस वीडियो में और भी बहुत कुछ जानने के लिए मिलेगा और जितने भी पॉइंट्स आप लोगों को एक्स्ट्रा जानने के लिए मिलेंगे, मैं मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि आपने इस वीडियो से क्या सीखा, ताकि मैं आप लोगों के लिए इसके अलावा जो वीडियो बनाने वाला हूँ वो नोट मेकिंग के ऊपर भी कुछ वीडियो बनाने वाला हूँ, बिकॉज़ ये सारी चीज़ रिलेट करते हैं आपके एग्ज़ाम्स का क्लियर होना या फिर नहीं होना, उसके लिए ये रे किस तरीके से रोल प्ले करते हैं वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा लंबा वीडियो को मैं खींचना नहीं चाहता, तो मैं हम कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले आंसर राइटिंग के लिए कुछ बेसिक पॉइंट मैं आप लोगों को बताऊंगा। ये बेसिक पॉइंट आप लोगों ने नोट पे, पेपर में नोट कर लेने हैं या फिर अपने दिमाग में भी रख सकते हो, बट पेपर में नोट करोगे तो आप भूलोगे नहीं, you can't forget that, ठीक है। सो आप जहाँ पर भी आप स्टडी करते हो, जो आपका टेबल है वहाँ पर इसका इसको लिख के रख लो ताकि आपको ये सारी चीज़ें सामने दिखेगी, तो इस एरर को आप दोबारा से नहीं फील नहीं कर सकते। तो इसमें जो सबसे पहला पॉइंट जो मैं आपको बता रहा हूँ वो है UPSC का जो आंसर शीट फॉर्मेट होता है, ठीक है। जितने भी बच्चे पूरे लॉकडाउन के पीरियड के अंदर आप लोग जो भी आंसर राइटिंग करके मुझे भेज रहे हो, सभी में एक चीज़ कॉमन है कि आप लोग अपने ही सराउंडिंग के अंदर रह के, अपने ही कंफर्ट जोन के अंदर रह के, अपने ही कंफर्ट जोन के अंदर सेटअप होने वाला आंसर शीट का यूज़ कर रहे हैं। आंसर शीट भी नहीं, I am sure कि ये सारी चीज़ें जो आप लोगों के ब्लैंक पेपर्स है उसका आप इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ है, आप मान लो कि मैं किसी डायरी का इस्तेमाल कर रहा हूँ आंसर आंसर लिखने के लिए, ठीक है। सो मैं जितना भी प्रैक्टिस कर रहा हूँ उस डायरी के पैरामीटर के अंदर कर रहा हूँ यार, है ना, ये समझने वाली बात है। बट जितना भी मैंने प्रैक्टिस किया है, मैं पॉइंट वन पॉइंट वन लिखूंगा, पॉइंट वन पॉइंट टू लिखूंगा, ये अपने पैरामीटर के अंदर जितना पैरा मेरे मेरे डायरी का पैरामीटर बनता है उसके अंदर मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ। But but what about actual examination, वहाँ पर जो आपको शीट मिलेगा उसका डायमीटर, उसका पैरामीटर तो बिल्कुल ही अलग होगा, राइट। वो बहुत बड़ा सा लंबा सा शीट आप लोगों को मिलता है जिसके ऊपर आप आ, आपको आंसर करना पड़ता है। तो आप कोशिश करो कि UPSC के साइड में जाओ, वहाँ पर आप लोगों को ये आंसर शीट मिल जाती है। सो आप इसको डाउनलोड करो, इसके एक्चुअल साइज़ में इसको आ, निकालो। अगर आप लोगों को वो नहीं चाहिए तो आप ऐसा कर सकते हो कि किसी भी वेबसाइट से देखो कि क्या डायमीटर क्या रहता है, इसका एरिया के किस एरिया के अंदर ये पेपर रहता है, इसका साइज़ क्या रहता है, राइट। और उस हिसाब से अपना एक डिज़ाइन करो वर्ड के फाइल में और उसका प्रिंट आउट निकालो, और उसके प्रिंट आउट निकाल के बस उस पेपर के ऊपर आप आंसर राइटिंग करना शुरू कर दो। ये सबसे इम्पोर्टेंट है, यहाँ पर आपको ये समझना पड़ेगा। देखो मान लो कि आपका एक आ, कार टेस्टिंग कार का एक टेस्ट होने वाला है, ठीक है, और ये जो एग्जामिन करने के लिए आपके डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट आपके सामने आते हैं, ठीक है, एंड ऑफ द डे. तो आप क्या करते हो, आपने पूरा जितना मेहनत करा ना ना वो मारुति 800 के अंदर करा था, ठीक है। एंड ऑफ द डे जब आप टेस्ट देने के लिए वहाँ पर जाते हो in front of district magistrate, तो वहाँ पर आपको एक स्कॉर्पियो पकड़ा दी जाती है। आप बताओ क्या आप उसमें कंफर्टेबल होंगे? जितना अच्छा परफॉर्मेंस आपका मारुति 800 में आ रहा था, आप मुझे बताओ क्या स्कॉर्पियो में उतना बढ़िया एक्सपीरियंस आप दे सकते हो? नहीं। इसका क्लियर आंसर होगा नहीं, आप ऐसा नहीं करोगे, नहीं कर सकते वहाँ पर, ठीक है, वैसा परफॉर्मेंस नहीं निकल सकता। इसीलिए आपको सारा जो प्रैक्टिस आप मेहनत कर रहे हो पहले से ही ऑथेंटिक तरीके से, एक ऑथेंटिक वे में, एक करेक्ट मैनर पे उस चीज़ का प्रैक्टिस करो, ताकि एंड ऑफ द डे आप लोगों को इसकी परेशानी ना हो। दूसरा एक और चीज़ मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा, जब भी आप आंसर राइटिंग कर रहे हो, आप अपने अपना जो सराउंडिंग है उसको उसी तरीके से मेंटेन करो जिस तरीके से एक्चुअल सराउंडिंग आपको ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन मिलने वाला है। तो आप क्या कर सकते हो, घर के बाहर बैठो जहाँ पर एसी नहीं लगा है, कूलर नहीं लगा है, वहाँ पर बैठ के आप आंसर राइटिंग करने की कोशिश करो, ठीक है। पसीना आ रहा है, पसीना से कैसे आप डील करोगे, गर्मी है कैसे डील करोगे, हाथों में पसीना आ रहा है तब आप रुमाल साथ रखोगे, राइट। वो सारे चीज़ें आपका टाइम वेस्ट करती है। तो बीच में स्टॉप वॉच लगा के आप ये सारे ये सारे जो हडल्स आपके आंसर राइटिंग के बीच में आते हैं, इससे लड़ाई करो, तभी जाके आप एक्चुअली एक आंसर राइटिंग में महारत हासिल कर सकते हो। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो देखो, जब भी आप आंसर राइटिंग करते हो आपको टाइम लिमिट सेट करना है। अभी बच्चे क्या करते हैं, आप लोग जनरली क्या कर रहे हो, ओके एक आंसर राइटिंग लिखने के लिए बैठ गए और आपने अपना अपना टाइम लिया, अपना तो खैर टाइम ही टाइम है अपन के पास, तो अपन तो बैठ के आंसर करेगा, ठीक है। सो ऐसा सिचुएशन आप लोग बना के बैठे हो, तो आप क्या करते हो कि एक घंटा लग रहा है, दो घंटा लग रहा है, या फिर उससे भी कम टाइम लग रहा है, ठीक है। आप आंसर राइटिंग कर रहे हो, उसे इम्प्रेसिव बनाने के लिए सोच रहे हो, फिर लिख रहे हो, थोड़ा सा डिज़ाइन कर रहे हो वगैरह वगैरह, ठीक है। आपको अपने सामने स्टॉप वॉच रखना है और टाइम लिमिट सेट करना है कि इतने टाइम के अंदर मैं एक क्वेश्चन को तो कंप्लीट कर ही दूंगा या फिर कर ही दूंगी, राइट। सो टाइम लिमिट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, योर एक्चुअल एग्जामिनेशन वहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताने वाला हूँ, बेसिक पॉइंट, वो है सेल्फ इवेल्युएशन। जब तक आप अपने एग्जाम्स, अपने आंसर का सेल्फ इवेल्युएशन नहीं करोगे तब तक आप इवॉल्व नहीं कर सकते। अच्छा, ये सेल्फ इवेल्युएशन मैंने इतने बेसिक पॉइंट के अंदर क्यों बताया है? देखो, सेल्फ इवेल्युएशन क्यों ज़रूरी है? देखो UPSC में आंसर कैसे करना है इसको तो आपको यूट्यूब में वीडियो सर्च करोगे तो आप थक जाओगे, राइट। इतने वीडियोस मिलेंगे, आपके सीनियर्स आप लोगों को समझा बता बता के पका चुके होंगे, राइट। वैसे ही हमारे फैकल्टीज़ लाइक मी और, और सर, ठीक है, जैसे हिमांशु सर ने आप लोगों को बताया होगा, हिमांशु सर बहुत ब्रिलियंटली, अ, वहाँ पर फेसबुक के जो ग्रुप बनाए वहाँ पर रिव्यूज़ देते हैं, राइट। आप लोगों को आइडिया लग रहा है कि हाँ ठीक है, इस तरीके से मुझे आंसर करना है, बट वेट, यहाँ पर आपको थोड़ा सा सोचना चाहिए, ठीक है। आंसर आप कैसे करोगे, जो भी आप अपना आंसर लिखते हो वो आंसर किसके लिए लिख रहे हो, आप अपने लिए नहीं लिख रहे हो, एग्जामिनर के लिए लिख रहे हो। अब यहाँ पर एक दूसरा पर्सपेक्टिव ऐड हो जाता है। एग्जामिनर के जगह में रह के जब आप सोचोगे तो वहाँ पर ढेर सारे एग्जाम्स आप लोगों के सामने आ रहे हैं जिसको आपने चेक करना है, राइट। सो जैसे ही आप देखते हो सभी में लगभग एक ही तरीके का पैटर्न बनाया है, एक ही तरीके से लिख रहे हैं, तो आप में वो, आपके आंसर में वो यूनिकनेस शो ही नहीं होगी। तो सबसे पहले आपको अपने आंसर को इवेल्युएट करना है, हर बार इवेल्युएट करना है, ताकि धीरे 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 एक नया पैटर्न बन जाए, आपका एक नया ब्लूप्रिंट तैयार हो जाए कि मेरा आंसर करने का तरीका ये है और इस तरीके से मैं आंसर करता हूँ या फिर करती हूँ, जो कि एक यूनिक, अ, यूनिक सिचुएशन दिखाएगा into the your answer, right. So examiner उससे ज़्यादा इम्प्रेस, इम्प्रेस होगा रादर देन, अ, कि किसी, अ, टॉपर ने आपको कुछ बता दिया कि नहीं मैं तो ऐसा करता था और आपने उसको फॉलो करना शुरू कर दिया, राइट। इस तरीके से नहीं, हाँ उसे फॉलो करो बट अपने तरीके से उसको सेट करके, उसको तोड़ मरोड़ के अपने तरीके से एक यूनिक आंसर राइटिंग करने की कोशिश वहाँ पर करो। नेक्स्ट, ओके, यही चीज़ मैं आपको बता रहा था, जो, जो भी अपना आंसर, जो भी आपका आंसर, आंसर राइटिंग स्टाइल है, अपना एक मॉडल तैयार करो, ठीक है। मैं इस तरीके से आंसर राइटिंग करता हूँ और ये आंसर राइटिंग इतना यूनिक है कि एग्जामिनर को ऐसा लगेगा नहीं ये बहुत क्रिएटिव स्टूडेंट है और इसके आंसर देने का तरीका बहुत अच्छा है, तो वो पहले ही इम्प्रेसिव मूड में जाके आप लोगों का एग्ज़ाम, अ, चेक करेगा, ठीक है। वहीं पर अगर आप लोगों के सारे एग्ज़ाम एक जैसे हैं, वहीं पर, अ, जब वो एग्ज़ाम चेक कर रहे हैं सो उनका दिमाग तो वैसे ही थक जाता है, ठीक है। और एंड ऑफ द डे अगर वो स्ट्रेसली आपके एग्ज़ाम चेक करेंगे तो आंसर, अ, में मार्क्स कमाने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो आपको एक यूनिकनेस दिखाना है जहाँ पर आपके, अ, शीट को चेक करते हुए उनका इंटरेस्ट ज़्यादा डेवलप हो। ये थे मेरे चार पॉइंट। इस चार पॉइंट को आपने मार्क करने हैं और इस चार पॉइंट को आपने लिख के सामने रखने हैं। और भी बहुत सारे पॉइंट लिखूंगा, बताऊंगा जिसको आपने लिख के सामने रखने हैं और अपने आंसर राइटिंग में उसको अप्लाई करने की कोशिश करनी चाहिए।
ओके, यहाँ पर एक क्वेश्चन और निकल के आता है, ठीक है। बहुत सारे जगह में मैंने ये देखा कि जैसे ही आप UPSC का प्रिपरेशन करते हैं और स्टूडेंट के दिमाग में ये चीज़ निकल के आ जाता है, सर डेली आंसर राइटिंग करना है, डेली आंसर राइटिंग करना है। और ऑनेस्टली अगर मैं बताऊं तो कुछ टॉपर्स की वीडियोस भी मैं देख रहा था, उन्होंने भी ऐसा बताया कि पहले ही दिन से आप आंसर राइटिंग करो। बट ऑनेस्टली मैं ये चीज़ तो मानता हूँ कि, कि आपको आंसर राइटिंग करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये बहुत असेंशियल पार्ट है आपके आंसर राइटिंग का, ठीक है, फाइनल आंसर राइटिंग का। अगर आप डेली आंसर राइटिंग नहीं करोगे तो आपका फाइनल आंसर राइटिंग इंप्रूव होगा ही नहीं। बट मैं इस बात को भी नहीं मानता कि आपने UPSC का प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया और पहले ही दिन में जाके आप आंसर राइटिंग कर रहे हो, नहीं, आपको अपने पूरे ही पूरे रिसोर्सेज ख़त्म कर देने हैं। आप सबसे पहले एन सी ई आर टीज़ पढ़ोगे, एन सी ई आर टीज़ ख़त्म करने के बाद आप रिकमेंडेड जितने भी बुक्स होते हैं, लक्ष्मीकांत हो गए, रमेश सिंह हो गया, ठीक है, जितने भी ज्योग्राफी की बुक्स हो गई, एटलस देख लिया, सब कुछ कंप्लीट करने के बाद जब आप करंट अफेयर मेंटेन करना शुरू कर दोगे ना, वहाँ से आपका आंसर राइटिंग चलना शुरू हो जाता है। एटलीस्ट आप लोगों का जो बेसिक्स है वो ख़त्म हो जाना चाहिए, आपके बुक रीड्स कंप्लीट हो जाने चाहिए, उसके बाद आप आंसर राइटिंग करो। हाँ, इससे भी पहले अगर आप आंसर राइटिंग करना चाहते हो तो एटलीस्ट आप अपने एन सी ई आर टीज़ तो ख़त्म कर दो, ठीक है। उसके बाद करंट अफेयर के जो भी नोट्स बनते हैं उसको नोट्स बनाने के बाद आप डेली आंसर राइटिंग शुरू कर दो। अब ये डेली आंसर राइटिंग हम कैसे करेंगे, इसका मेरा खुद का एक डिज़ाइन प्रोग्राम है, ठीक है। सो इस प्रोग्राम को मैं बोलता हूँ तो थ्री स्टेप प्रोग्राम, ठीक है। तो डेली आंसर राइटिंग का कुछ प्रोग्राम्स है जिसको मैं program one, program two and program three के अंदर कंसीडर करता हूँ। अगर डेली आंसर राइटिंग का फर्स्ट प्रोग्राम देखा जाए तो मैं यहाँ पर मानता हूँ कि आप लोगों को दिन के अंदर जब आप अपने एन सी ई आर टीज़ ख़त्म कर दोगे उसके बाद आंसर राइटिंग शुरू कर देना चाहिए और तीन, तीन डेली आंसर राइटिंग शुरू करने चाहिए। आप अब वो आंसर राइटिंग आप कहाँ से करोगे? शुरू को तो आपको द हिंदू का यूज़ करना चाहिए। देखो, कहीं बोलते हैं कि द हिंदू पेपर नहीं पढ़ना चाहिए, पर मेरे हिसाब से न्यूज़पेपर पढ़ना बहुत अच्छी हैबिट्स होती है, जहाँ पर आपको बहुत सारे ऑडिटोरियल्स मिलते हैं पढ़ने के लिए। साथ में आप ये भी देख सकते हो कि करंट अफेयर्स क्या है वो मेंटेन कर सकते हैं, रीडिंग हैबिट्स आप लोगों की बढ़ जाती है। एक बहुत अच्छा आदत आप लोगों को न्यूज़पेपर पढ़ने का लग जाता है, जो कि बहुत एलिट क्वालिटीज़ है, राइट। सो, इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट मैं आपको बताता हूँ, फुल टेस्ट। एक तो ये आपने वीकली तीन तीन क्वेश्चन आंसर राइटिंग आपने शुरू कर दिया। सो वीकली संडे को आपने कुछ चार सुबह का टाइम या फिर शाम का टाइम, शाम का टाइम आप सेट कर सकते हो, मॉर्निंग और इवनिंग दोनों में से कोई भी टाइम सेट हो जाए जब आप आपका अपने अकॉर्डिंगली।
आप वहाँ पर एक फुल टेस्ट दो। फुल टेस्ट के अंदर ट्वेंटी आंसर्स होते हैं, उसके लिए थ्री आवर्स आप सेट करोगे, थ्री आवर्स में ट्वेंटी क्वेश्चन। और यहाँ पर मेनली आप लोगों को ये याद रखना है, जो भी आपके सराउंडिंग्स होंगे कोशिश करना कि वो सारे के सारे सराउंडिंग ऐसे हो जो आपको रियल टाइम पे आंसर राइटिंग करते वक्त आप लोगों को मिलने वाले हैं। वहाँ पर आपको कोई एसी नहीं मिलेगा, कूलर नहीं मिलेगा, राइट। सो गर्मी वहाँ पर होगी, पंखे चल रहे होंगे, उमस बहुत होगी, ठीक है, पसीने आ रहे होंगे। तो ऐसी चीज़ आपके जो पानी का बोतल आपके पास होना चाहिए, ठीक है, सिंध आपके पास वॉच होना चाहिए, रुमाल होना चाहिए और आंसर राइटिंग की स्पीड मेंटेन करना है उस हिसाब से। सो ये दो पैरामीटर है जिसके ऊपर आप लोगों को काम करना चाहिए। थर्ड जो यहाँ पर प्रोग्राम है, थर्ड जो पैरामीटर है, ये एक्चुअली एक टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है, जो मैंने मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर क्वेश्चन राइज होता है कि अगर आपका प्रीलिम्स क्लियर हो गया उसके बाद आंसर राइटिंग कैसे कोई बंदा कर सकता है, बिकॉज आप लोगों को तो इतना कुछ रिवाइज भी करना है, राइट। हाँ, वहाँ पर ये चीज़ छूट जाती है। सो यहाँ पर आपने छोड़ देना है और रिवाइज करने करना है। बट जैसे ही आपके Mains एग्ज़ाम आने वाले होंगे उससे पंद्रह से बीस दिन पहले आपको एक घंटा आंसर राइटिंग डेली का प्रैक्टिस करना शुरू कर देना है, ठीक है। तो इसको मैं बोलता हूँ प्रोग्राम थ्री। प्रोग्राम वन टू के बाद ये पोज लेता है जब आपका प्रीलिम्स क्लियर हो जाता है, उसके बाद आप पूरा दम लगा के रिवाइज़ करो और कुछ पंद्रह से बीस दिन पहले जब आपका Mains एग्ज़ाम हो उससे पंद्रह से बीस दिन पहले वापस से आप आंसर राइटिंग के लिए एक घंटा सेटअप कर दो, इवनिंग और morning, that is totally on your own choice, ठीक है। सो ये मेरे प्रोग्राम है, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट, यहाँ पर आप गौर से देखोगे तो ये ये सारे वो आंसर शीट्स है जो स्टूडेंट्स मेरे पास भेज रहे हैं। ये लेटेस्ट शायद कल का कल के जितने स्टूडेंट ने मेरे पास भेजे थे मैंने वही आपको यहाँ पर दिए हैं। बहुत सारे स्टूडेंट प्रैक्टिस करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत सारे आ, आ, बहुत इम्प्रूव भी कर रहे हैं, I like to say. But यहाँ पर आप देखो, अगर आप नोटिस करोगे ये सारे के सारे स्टूडेंट ये जो आंसर राइटिंग कर रहे हैं ना, इतना इम्प्रेसिव करने के बावजूद आप यहाँ पर देखो, आप ये सभी के सभी स्पायरल के अंदर आंसर राइटिंग कर रहे हैं, ठीक है। बट स्पायरल के देखो इधर से खुला है, इधर से खुला है, पूरा प्लेटफॉर्म आपके पास खुला है, बट आपका जो एक्चुअल आंसर शीट मिलेगा वो इस तरीके से नहीं मिलेगा, उसका डायमीटर भी थोड़ा अलग है। बट जिस तरीके से आप लोगों ने यहाँ पर प्रैक्टिस करा है वो थोड़ा अलग है, राइट। बट वहाँ पर जो प्रैक्टिस करोगे वो थोड़ा अलग होगा। इसीलिए मैं आप लोगों के लिए स्टार्टिंग पे बोला कि आप लोग उस UPSC का जो आंसर शीट का फॉर्मेट है उसको निकालो और कहीं से आप उसका प्रिंट आउट निकलवाओ और उसके अंदर आंसर राइटिंग करना शुरू कर दो। दूसरा जो मेन पॉइंट है मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, यहाँ पर देखो आप आप ज़्यादातर जो ये आंसर राइटिंग कर रहे हो, ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन है और यहाँ पर आप आंसर करके बता रहे हो, आप ऐसा नहीं बता सकते, ठीक है। ये इंट्रोडक्शन का पॉइंट है, ये मैं आपको आगे समझाऊंगा। ऊपर से आप पैराग्राफ का इस्तेमाल बहुत कम करोगे, पॉइंट का इस्तेमाल आप ज़्यादा करोगे, ठीक है। और यहाँ पर ये जो बिंदु यूज़ कर रहे हो इसके जगह, ये डॉट के जगह आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप one one point two point three numeric type के पॉइंट्स यूज़ करो ताकि ये काउंटेबल रहे। आप मुझे मुझे बताओ, अगर मैं एग्जामिनर हूँ, मेरे पास ये ये देखो ये सारे डॉट्स है, तो क्या क्या ये मेरे लिए बहुत काउंटेबल है? मैं क्या मैं इसको काउंट करता रहूँगा? नहीं। जब आप यहाँ पर ये पॉइंट को न्यूमेरिकल रखोगे तो लास्ट में नाइन पॉइंट टेन पॉइंट, तो मुझे लगेगा कि आपने नौ दस पॉइंट लिखे लिखे हैं, ठीक है। ये बहुत छोटी छोटी बातें होती है, बट Mains एग्जाम में ये बहुत बड़े बड़े रोल प्ले करती हैं, ठीक है। सो, इस सभी को एनालाइज करने के बाद मैंने कुछ ब्लूप्रिंट तैयार किया है कि आपको किस तरीके से आंसर राइटिंग करना चाहिए, ठीक है। सो मैं वो ब्लूप्रिंट आपको दिखा देता हूँ। अच्छा, सबसे पहले आप ये शीट देख लो, इस तरीके का शीट आपको आंसर राइटिंग में आपको मिलेगा, ठीक है। सो इसका इस्तेमाल आप कैसे करोगे, इसका इस्तेमाल कैसे करोगे और इस एरिया का इस्तेमाल कैसे करोगे, कितने एरिया के अंदर आप इंट्रोडक्शन लिखोगे, कितने एरिया के अंदर आप पॉइंट्स लिखोगे, लास्ट में कैसे आप सेमेटिक्स बनाओगे, डायग्राम बढ़ाओगे बनाओगे, ठीक है। ये सारी चीज़ प्रोग्राम आप जो भी प्लानिंग कर रहे हो आप इस शीट के ऊपर करोगे तो वहाँ पर आपका रिस्पॉन्स ज़्यादा करेक्ट आएगा, ज़्यादा बेटर आएगा। सो, ये वो ब्लूप्रिंट है जिसके बारे में मैं आप बात मैं आपको बात कर रहा हूँ। ये मेरा अपना एक आंसर करने का स्टाइल है, ठीक है। देखो, सबसे पहले सैम्पल क्वेश्चन होता है, ठीक है। आप यहाँ पर देखोगे, सो कोई जो भी क्वेश्चन आपको मिल रहा है उस क्वेश्चन के नीचे से जो आप इंट्रोडक्शन लिखते हो, ठीक है, और इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन लिखते हो उसको मैं इंट्रोडक्शन बोलता हूँ। उसके बाद जो पॉइंट देते हो, जो हेडिंग देते हो उसको मैं सब सब टाइटल या फिर सब हेडिंग में बोलता हूँ, ठीक है। अब सेटिंग सब सब हेडिंग के बाद अगर मान लो कि आपने बहुत बड़ा पैराग्राफ लिखना है तो आप सबसे पहले नंबर वन करके दो, एक दो लाइन का पॉइंट बना सकते हो, उसके 1.1, 1.2 करके और इसको तोड़ सकते हो, जिससे आपका आंसर और ज़्यादा क्रिएटिव होगा। एक तो हो सकता है कि वन टू थ्री करके आपने पॉइंट्स बना लिए, बट 1.1, 1.2 बहुत क्रिएटिव आइडियाज़ होते हैं। जब एग्जामिनर ऐसी चीज़ें देखेगा तो वो ज़्यादा इंप्रेसिव होगा कि ओके, इसने पहली बात पहले पॉइंट के अंदर टू पॉइंट पॉइंट टू तक ख़त्म कर दी, फिर नेक्स्ट बात उसी पैराग्राफ के अंदर उसने शुरू कर दिया और दो अलग पॉइंटों में उसने ख़त्म कर दिया। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंप्रेसिव तरीके से उन लोगों के सामने प्रेजेंट होगी जो आपका एग्ज़ाम चेक कर रहा है। तो इस तरीके से मार्क्स ज़्यादा ऑब्टेन करना वो ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आप लोगों के लिए। सो ये जो पहला पॉइंट है यहाँ पर, इसको मैं इंट्रोडक्टरी पार्ट बोलता हूँ। इसको तीन पार्ट में मैं बेसिकली तोड़ता हूँ। सेकंड जो पार्ट होता है उसको मैं मेन पार्ट बोलता हूँ। यहाँ पर आपको क्रिएटिविटी की ज़रूरत पड़ती है। सो आप यहाँ पर किसी भी प्रकार का टेबल चार्ट इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आप इस तरीके से ट्री डायग्राम यूज़ कर सकते हो, इस तरीके से सर्कल डायग्राम यूज़ कर सकते हो। आप किसी भी तरीके से आंसर राइटिंग को पैराग्राफ से हटा के कुछ क्रिएटिव तरीके से प्रेजेंट करने के लिए आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। उसी तरीके से आप यहाँ पर सेकंड टाइटल यूज़ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर इंट्रोडक्शन नहीं आएगा, I am sorry for this. तो यहाँ पर सेकंड सब हेडिंग सब टाइटल आप यहाँ पर यूज़ करोगे, ठीक है। तो उसके बाद लास्ट में जाके ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने आप लोगों के बहुत आंसर्स राइटिंग्स के अंदर देखे, आप लोग कंक्लूजन का इस्तेमाल बहुत करते हो। यहाँ देखिए, अगर मैं इसे आपको दिखाऊं, ठीक है, ये देखिए, यहाँ पर देखिए ये कंक्लूजन लिखा है, राइट, और यहाँ पर भी देखिए कंक्लूजन लिखा है, यहाँ पर भी देखिए कंक्लूजन लिखा है। आप एक बात देख लीजिए, ग्रामेटिकली ये वर्ड करेक्ट नहीं होता है और एज ए UPSC एस्पिरेंट आप इस इतनी बड़ी गलती कर नहीं सकते हैं। हाँ, अगर आप कंक्लूजन लिखते हो तो इसको गलती क्या कितने स्ट्रिक्टली माना जाता है, नहीं माना जाता है, वहाँ पर थोड़े से थोड़े बहुत बैटल्स है, राइट। सो कंक्लूजन कई बार लोग लिख भी लेते हैं, बट ग्रामेटिकली ये करेक्ट करेक्ट नहीं है, बिकॉज ग्रामेटिकली देखा जाए तो conclusion is a noun. So noun को आप आ, आ, समझने के लिए यूज़ कर सकते हो कि नाउन एक प्रकार का रिप्रेजेंटेटर होता है, तो रिप्रेजेंट कर दिया है, बट यहाँ पर जो आप कर रहे हो वो एक्ट है, तो एक्ट है तो यहाँ पर आपने लिखना है वे अहेड, ठीक है, या फिर as my conclude, as, as I as, as concern of my conclusion, या, या फिर एज माई कंसर्न, इस तरीके से कुछ वर्ड्स इस्तेमाल कर सकते हो जो एंटोनिम सिनोनिम्स हो सकते हैं आपके कंक्लूजन्स के, राइट। सो आप कंक्लूजन फाइनली यहाँ पर बताओगे, ये लास्ट पार्ट में बताता हूँ कंक्लूजन जहाँ पर आपके अपने ओपिनियन होते हैं, राइट। सो इस तरीके से अपना एक यूनिक सा ब्लूप्रिंट तैयार करो और उसी ब्लूप्रिंट के तरीके से आप अपना डिफरेंट आंसर राइटिंग करो जो किसी और का नहीं हो। सो वो बहुत आ, आ, सही चीज़ होगा आप लोगों के बहुत अच्छा मार्क्स ऑब्टेन करने के लिए अपने Mains एग्जामिनेशन में। सो, अब मैं आपको कुछ गाइडलाइंस देना चाहता हूँ आंसर राइटिंग्स के लिए। ये गाइडलाइंस भी आप देखना, इसको लिखना और इसको फॉलो करने की कोशिश करना। सबसे पहले मोस्ट इम्पोर्टेंटली आप ये मान के चलो कि जो आपका सबसे पहला पॉइंट होता है ना आंसर राइटिंग का, वो होता है आपका क्वेश्चन। सो आप अपने क्वेश्चन को थॉरली स्टडी करो कि उस क्वेश्चन के अंदर हर बेसिस पॉइंट को देखो कि वो बोलना क्या चाहता है। जब आपने आंसर को बहुत थॉरली पढ़ लिया, बहुत बहुत क्रिएटिवली पढ़ लिया, उसके बाद आप वहाँ पर नेक्स्ट स्टेप कर सकते हो, कर सकते हो नहीं, करना ही चाहिए। जो भी वहाँ पर मेन कीवर्ड्स होंगे उसको अंडरलाइन कर लो, जितने भी मेन कीवर्ड होंगे उसको अंडरलाइन करो। किस तरीके से अंडरलाइन करना है ये आपको मैं आगे सैम्पल क्वेश्चंस में बताऊंगा।
मान लो कि हम बात कर रहे हैं कि आ, इंडिया का जो आरबीआई का फॉरेन रिजर्व है वो लगभग point seven five to point seven nine percent trillion dollars हो गया है, ठीक है, point seven nine trillion dollar हो गया है। सो दैट मीन्स कि इतना बड़ा वैल्यू, ठीक है, हाँ, सो ये वैल्यू आपकी इकोनॉमी में कैसा मदद कर सकता है, अगर मदद कर सकता है तो इसके पैरामीटर्स क्या है। So how, how this value helps India in, in their economy, right. So helps in their economy, helps in economy, तो ये जो हेल्प्स इकोनॉमी कीवर्ड्स हो जाते हैं, सो आपके सब हेडिंग में हेल्प और इकोनॉमी ऐसे वर्ड्स यूज होने चाहिए, ठीक है। ये मैं सैंपल में अच्छे से आपको बता पाऊंगा। नेक्स्ट, आपके आंसर राइटिंग में इंट्रोडक्शन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इंट्रोडक्शन दो या तीन लाइन का हो सकता है, वहाँ पर आप उसका डेफिनेशन यूज़ कर सकते हो या फिर उनके फैक्ट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हो। नेक्स्ट, जो भी आप सब हेडिंग यूज़ कर रहे हो वो मैच होना चाहिए आपके क्वेश्चन के डिमांड के अनुसार। जैसा क्वेश्चन बोला है उसमें से जो आपने कीवर्ड्स यहाँ पर अंडरलाइन किए थे ना, वही कीवर्ड्स आपके सब हेडिंग्स होने चाहिए, राइट, ताकि वो डायरेक्टली क्वेश्चन के साथ रिलेट कर पाए, एग्जामिनर को लगे कि आपने बहुत थॉरली क्वेश्चन को रीड किया कि रीड किया है और अंडरस्टैंड किया है। और यहाँ पर मेन आप पूरा पूरा पैराग्राफ और पूरा पूरा सेंटेंस लिखने की ज़रूरत नहीं है। माइंड that कि आपका जो आंसर है उसमें पूरा का पूरा स्टेटमेंट, पूरा सेंटेंस होना नहीं, आप वहाँ पर पॉइंट मेंशन कर सकते हो, ठीक है। पूरा सेंटेंस लिखने की वहाँ पर ज़रूरत नहीं होती है। आप पॉइंट के साथ कुछ ऐसा छोटा सा पॉइंट लिखिए जिससे आपका वो पूरा का पूरा सेंटेंस इलेबरेट हो जाए, राइट। तो इस तरीके से आप क्या करोगे, ज़्यादा के ज़्यादा अपना आइडिया बता सकते हो इन मिनिमम वर्ड्स। आपके पास डेढ़ सौ ढाई सौ वर्ड्स का क्राइटेरिया रहता है, उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा आप कैसे अपने व्यूज़ रख सकते हो, तो ये सारे पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इसी के साथ आपको यूज़ करना है कि जो भी मेन लाइन है जिसको आपने एग्जामिनर को दिखाना है, जो आप, आप, आपके गोल्डन वर्ड्स है, तो आप उसको अंडरलाइन करो और कुछ वर्ड्स जिसको आप कैपिटलाइज भी कर सकते हो ताकि एकदम से फोकस वहाँ पर चले जाए, राइट। सो कैपिटलाइज करके भी आप एग्जामिनर का फोकस अपने तरफ आंसर की तरफ ले सकते हो और अंडरलाइन भी कर सकते हो जहाँ पर आपका क्वेश्चन, आपका आंसर यूनिकनेस शो करता है। दूसरा, आपके क्वेश्चन को और ज़्यादा क्रिएटिव और यूनिक बनाने के लिए आपको फ्लो चार्ट का इस्तेमाल करना चाहिए, ट्री डायग्राम का इस्तेमाल करना चाहिए, सेमेटिक्स का इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है। फ्लो चार्ट, ट्री डायग्राम मैंने अपने लेक्चर्स में बता रखा है, यूज़ करता हूँ मैं काफ़ी सारा। और सिमेटिक्स भी आप याद करो कि मैंने आपको एक इंटरमीडिएटरीज बताए थे बीच में बैंक, और उसके इस तरफ को जो हाउस होल्ड होते हैं वो बताए थे, उसके उस तरफ को जो इन्वेस्टर्स होते हैं जो पैसे उधारी पे लेते हैं। सो तीनों के बीच में मैंने आगे बैंक के लिए ऐसा कुछ मंदिर सा बना दिया और इस तरफ के लिए कुछ दो लोग बना दिए, उनके नीचे इन्वेस्टर लिख दिए, उधर पर लोन लैंडर्स मैंने इस तरीके से लिख दिए। सो ये एक प्रकार का सिमेटिक्स बन जाता है और ये बहुत क्रिएटिवनेस दिखाता है, ठीक है। तो आगे सैम्पल्स में आपको बहुत क्लियरली मैं बता सकता हूँ और समझाऊंगा, और उसी तरीके से आपने ये सारे के सारे बेसिस पॉइंट को यूज़ करने की कोशिश करनी है। यहाँ पर सैम्पल क्वेश्चन, सैम्पल आंसर है जो मैं जो आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको यूज़ करना चाहिए। यहाँ पर सबसे जो फर्स्ट पॉइंट है, यहाँ पर देखो इन्होंने कुछ पॉइंट्स को यहाँ पर हाईलाइट किया है, जैसे आर्ट ऑफ मेटल है ना, और टेराकोटा यहाँ पर बताने की कोशिश कर, अंडरलाइन करने की कोशिश करी गई है। इस तरीके से इन्होंने कुछ कुछ कीवर्ड्स को अंडरलाइन करा है। उसके बाद मेन इंपॉर्टेंटली इन्होंने यहाँ पर इसका इंट्रोडक्शन दिया है। इंट्रोडक्शन कंप्लीट, यहाँ पर कोई आंसर नहीं लिखना होता है, यहाँ पर इंट्रोडक्शन लिखना होता है। इंट्रोडक्शन के बाद ये पूरा का पूरा इंट्रोडक्शन आपने कुछ दो तीन लाइन में इसको समअप कर देना है। उसके बाद मेन बॉडी शुरू होती है। मेन बॉडी में आपका फर्स्ट सब हेडिंग आता है। अच्छा, फर्स्ट सब हेडिंग को आप गौर से पढ़ो जरा, यहाँ पर लिखा है आर्ट ऑफ मेटल। आप देखोगे कि आर्ट ऑफ मेटल इसके क्वेश्चन के अंदर एग्जैक्टली बोला गया था। अब इसी वर्ड को उठा के इन्होंने पहला सब हेडिंग बना दिया है। अगर सेम इसी तरीके से आप यहाँ पर देखोगे आर्ट ऑफ टेराकोटा, तो यहाँ पर आर्ट ऑफ टेराकोटा, तो यहाँ से ही डायरेक्ट रिलेटेड उन्होंने सेकंड सब पॉइंट यहाँ पर सब हेडिंग बना दिया। इस तरीके से जो भी आपके सब हेडिंग होते हैं वो आपके क्वेश्चन से डायरेक्टली मैच होने चाहिए, राइट। ऐसा नहीं है कि आपको आपको लगा कि नहीं मुझे ये तो आता है और आप लोगों ने उसको उसको अपने हिसाब से आंसर करना शुरू कर दिया। नेक्स्ट जो यहाँ पर पॉइंट आप, आप आपको देखना चाहिए वो देखना चाहिए ये सारी चीज़। इन्होंने कहीं पर भी पैराग्राफ का इस्तेमाल नहीं किया है। और दूसरा यहाँ पर ना तो पॉइंट का इस्तेमाल किया है ना तो किसी और तरीके के काउंटिंग का इस्तेमाल करा गया है, ठीक है। आप यहाँ पर देखोगे कि यहाँ पर पूरे के पूरे न्यूमेरिकल का इस्तेमाल किया गया है ताकि एग्जामिनर्स के आंखों के सामने एग्जैक्टली ये प्रेजेंट होगा कि चार पॉइंट चार पॉइंट तो इन्होंने सारे सब हेडिंग्स के अंदर बताए हैं, राइट। तो इस तरीके से एग्जामिनर को बहुत क्रिएटिविटी मिलती है आपके क्वेश्चन आंसर को चेक करने के लिए। अच्छा, इसके साथ मेन इंपॉर्टेंट जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये सिमेटिक्स यहाँ पर नटराज की डिज़ाइन बना, नटराज का जो पेंटिंग है वो करने की यहाँ पर कोशिश करी गई है। तो ये जो डायग्राम उन्होंने बनाया है ये नटराज का बनाया है, तो इसको हम सिमेटिक्स बोलते हैं। इस तरीके से डायरेक्टली रिलेट आप कर सकते हो कि आप क्या बताना चाह रहे हो। अब इसके बारे में बहुत कुछ लिखने के बजाय उन्होंने सीधा नटराज का ये चीज़ बना दिया और इससे एग्जामिनर के लिए एक बहुत क्रिएटिविटी हो गई कि उन्होंने आंसर शीट के अंदर ये सारी चीज़ें बनाई है। फाइनली आप आंसर आंसर राइटिंग के अंदर अपना कंक्लूजन लिखते हो और अपना आंसर को सम अप करते हो। सो ये पैटर्न, इसको स्क्रीनशॉट ले लो या फिर इसको देख लो कि किस तरीके से आपने यहाँ पर करने हैं। यहाँ पर देखो इन्होंने एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट किए, बट मैंने आपको बताया कि one point one, one point two भी कर सकते हो, two point one, two point two भी कर सकते हो, three point one, three point two, one, two भी कर सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आप इसको और भी ज़्यादा क्रिएटिव बना सकते हो, जो कि आपके एग्जाम में ज़्यादा मार्क्स ऑब्टेन करने में हेल्प कर सकता है। नेक्स्ट uh, कुछ और एग्जांपल्स है, अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इस तरीके से डायग्राम यूज़ कर सकते हो, इस तरीके से डायग्राम इकोनॉमिकली प्रेजेंट कर सकते हो कि हाँ ठीक है, ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन क्या चल रहा था, आफ्टर कोविड नाइन्टीन क्या चल रहा है, उससे पहले क्या सिचुएशन था, ये सारी चीज़ें आप अपने आंसर राइटिंग में आगे बता सकते हो। इसके अलावा आप इस तरीके से चार्ट को, फ्लो चार्ट का इस्तेमाल कर सकते हो जो कि आपके आंसर राइटिंग में हेल्प कर सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखो फ्लो चार्ट का कितना बढ़िया इस्तेमाल किया है, और ये देखो मैंने आपको यहाँ पर सेम इस तरीके से बना के आंसर राइटिंग में भी मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताई थी। जब मैं क्लास के अंदर आपको लेक्चर दे रहा था वहाँ पर कि आरबीआई क्या करती है, रेपो रेट और रिजर्व रेपो रेट को कम करती है, जिसके वजह से क्या होता है लोन बैंक इजीली कस्टमर को देती है, कस्टमर उसका परचेज़ करता है, परचेज से प्रोडक्शन बढ़ता है, प्रोडक्शन से इस तरीके से मैंने ये पूरा का पूरा टेबल किस तरीके से बनाना है वो सारी चीज़ें बताई। तो जैसे मेरे लेक्चर थे उसी तरीके से आप आंसर राइटिंग भी करोगे तो ये भी आपका एक क्रिएटिविटी यहाँ पर बता सकता है। मोस्ट इम्पोर्टेंटली आपको ये चीज़ देखना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। ये देखो यहाँ पर ये, ये अगर मैं किसी पैराग्राफ के अंदर लिखता तो ये कितना बड़ा पैराग्राफ वहाँ पर जगह ऑब्टेन कर लेता, ठीक है। बट उन्होंने देखो ये फंडामेंटल राइट को कितने अच्छे तरीके से पॉइंट में इलेबरेट कर दिया यहाँ पर, और एक बहुत बड़ा पैराग्राफ लिखने के बजाय उन्होंने बहुत क्रिएटिव तरीके से यहाँ पर आंसर मेंटेन कर लिए, राइट। सो इस तरीके से भी आप मेंटेन कर सकते हो, बस आपको क्रिएटिविटी दिखानी है अपने आंसर्स के अंदर, ठीक है। लास्ट में सेल्फ इवेल्युएशन आपके आंसर का आपको करना ही है, ये क्यों ज़रूरी है, ये सारी चीज़ें मैं आपको पिछले स्लाइड्स में भी बता चुका हूँ, अभी भी मैं आपको कुछ पॉइंट्स दूंगा, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। फर्स्ट, कैसे करोगे? आपके आंसर को हमेशा कंपेयर करो। मान लो कि कोई भी आपने टेस्ट सीरीज़ लेके रखा है, राइट, या फिर आपने कि, किसी भी टॉपर्स का सजेशन फॉलो कर रहे हो, उसके आंसर जो भी आंसर शीट है उसको फॉलो कर रहे हो, सो आप वहाँ पर देखो जो भी आपने आंसर करा है उसका इवेल्युएशन आपको खुद को करना है और कंपैरिजन करना है, ठीक है। जब आप कंपैरिजन करोगे तो, करोगे तो आपका आंसर इम्प्रूव होगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो कंपैरिजन करना है। नेक्स्ट, आपके आंसर के अंदर तीन एलिमेंट होते हैं, इंट्रोडक्शन होता है, मेन बॉडी होता है, कंक्लूजन होता है। सो, आपने करना क्या है, सारे के सारे एलिमेंट को आपने आंसर अपने आंसर शीट के अंदर इस तरीके से मास्टरी इसके अंदर हासिल करनी है। तो कैसे करोगे, सबसे पहले इंट्रोडक्शन में मैं क्या लिखूंगा इसका प्रैक्टिस करो, फिर मेन बॉडी को मैं कैसे प्रेजेंट करूं उसका आंसर उसका लिखो, और कम से कम वर्ड में इम्प्रेसिव कंक्लूजन में कैसे दे सकता हूँ, दे सकती हूँ, डायरेक्ट कैसे कंक्लूजन में अपने व्यूज़ अपने ओपिनियन रख सकता हूँ, उसके ऊपर मास्टर हासिल करो, राइट। उस तरीके से एंड ऑफ द डे आप देखोगे कि आपका आंसर राइटिंग बहुत इम्प्रेसिवली बढ़िया हो जाएगा। सो, आपको करना क्या है, जितना भी आप कहीं पर सीखते हो, ठीक है, सो आपको अपना प्रेजेंटेशन हमेशा बढ़िया करना है। मतलब आप जब आंसर शीट कर आंसर शीट में कुछ लिखते हो तो उस आंसर शीट में पहली बार में आपको जो चीज़ इंप्रेसिव नहीं लग रहा है उसको निकाल लो, जो अच्छा लग रहा है उसको ऐड करो। आपने हमेशा कोशिश करना है कि आपका जो आंसर राइटिंग है उसमें हमेशा कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी होती रहे, कुछ ना कुछ आप एक्स्ट्रा करो ताकि एंड ऑफ द डे आपको ये समझ में आए कि आपका आंसर राइटिंग कैसा इंप्रूव हो सकता है। उसके लिए आप फ्लो चार्ट का इस्तेमाल कर सकते हो, डायग्राम का इस्तेमाल कर सकते हो और सिमेट्रिक्स का इस्तेमाल कर सकते हो। ये आपके आंसर राइटिंग को बहुत यूनिकनेस देगा। और मेरी बात गार्ड बांध के रख लो, आपके एग्जामिनर, आप एग्ज़ाम्स में एग्जामिनर के सामने ज़्यादा मार्क्स ऑब्टेन करने के चांसेस तभी बन सकते हैं जब आपका आंसर दूसरों से अलग दिखाई देगा। इसके अलावा मैं ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आप अपने आप को अप्रिशिएट करना ना भूलें। आप जब भी कोई आंसर कर रहे हो बोलो कि ये मैंने इस बार आंसर राइटिंग बहुत ज़्यादा किया है, ठीक है, क्योंकि बोला जाता है जैसे आप सोचते हो, जैसे आपके संस्कार होते हैं वैसे आप सोचते हो। संस्कार मीन जैसे आपके एक्शन होते हैं। सो आप जैसे आपके एक्शन है वैसा आप सोचोगे और जैसा आप सोचते हो वैसे ही अल्टीमेटली आप आप परफॉर्म भी करने लग पड़ते हो। हमेशा अपने आप को अप्रिशिएट करते रहो और मानो कि आप एक IAS एस्पिरेंट नहीं, IAS बनने के लिए बहुत आगे निकल चुके हो, ठीक है। आप एक IAS ऑफिसर हो, आई एक फॉरेन सर्विसेज ऑब्टेन करने वाले हो या फिर इनकम सर्विसेज में जाने वाले हो, कहीं पर भी जो जहाँ पर भी आप जाना चाहते हो उसको इमेजिन करते हुए आंसर राइटिंग करना क, किया करो, ठीक है। मोटिवेट मोटिवेट रखेगा वो ये ये चीज़ आप लोगों के लिए। नेक्स्ट, जो भी आप लर्न करते हो, मान लो कि आज मैंने एक आंसर राइटिंग करा, ठीक है, और ये किसी एक ऑथेंटिक वेबसाइट से मैंने आंसर राइटिंग करा, बट जब मैंने वहाँ पर देखा कि वहाँ पर एक यूनिक चीज़ था, अब मैंने उसको अपने आंसर राइटिंग में नेक्स्ट ही डे अप्लाई करने की कोशिश की। अब देखो, कुछ भी यूनिक मिलता है उसको आंसर राइटिंग में डालने की कोशिश नहीं करनी है। आपके पास दस ऐसी चीज़ें जो आपके आंसर को यूनिक करती है, बट आपके राइटिंग स्किल्स, आपके वर्डिंग स्किल्स, उसके लिए कौन सा पैटर्न ज़्यादा सूटेबल करता है, क्या डायग्राम सूटेबल करता है, सिमेट्रिक सूटेबल करता है, सूट करता है, उस तरीके से जो भी सूटेबल चीज़ है उसको अप्लाई करो, सभी को अप्लाई नहीं करना है, ठीक है। सो अपने ही नेक्स्ट आंसर में उसे अप्लाई करके देखो कि कितना इम्प्रेसिव आपका आंसर लग रहा है, ठीक है। जब आप सेल्फ इवेल्युएट करोगे तभी आप एक बहुत अच्छे आंसर राइटिंग करने वाले योद्धा बनोगे, तब जाके आप लोगों की ये लड़ाई आप आसानी से जीत सकते हैं। सो फाइनली इसी के साथ मैं अपने इस लेक्चर को सम अप करता हूँ। कुछ कोट्स है जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ, because uh, हो सकता है कि ड्यूरिंग लॉकडाउन आप लोग पढ़ भी रहे हैं, फिर नहीं भी पढ़ रहे हैं, कभी पढ़ रहे हो कभी छोड़ रहे हो, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि आंसर राइटिंग कोई कर रहा है, कोई कहीं टाइम के बाद करता है, कहीं कहीं तो जब से लॉकडाउन हुआ है तब से अब तक कोई आंसर राइटिंग उन्होंने की भी नहीं है। तो बहुत सारे पैरामीटर्स हैं, इसीलिए मैं इस कोट के साथ ये चीज़ ख़त्म कर रहा हूँ। रविंद्र रविंद्रनाथ टैगोर ने एक बार ये कहा था, अगर आप नदी के सामने खड़े हो के ये इमेजिन कर रहे हो कि एक दिन में ये नदी पार कर दूंगा, you are barking under the wrong tree. आप बहुत गलत चीज़ स्टेप वहाँ पर कर रहे हो। आपको ये आपको करना है कि जो भी आप सोच रहे हो उसके लिए आपको एक्शन करने हैं। एक्शन से क्या होगा? फेलियर होगा। फेलियर से क्या होगा? लर्निंग होगा। एक्चुअली फेलियर से सिर्फ लर्निंग नहीं होता है गाइस, फेलियर से होता है फास्ट लर्निंग। समझ रहे हो आप? अगर लर्निंग करते हुए एक ही स्टेप में बढ़ते जा रहे हो तो वो सिर्फ लर्निंग है। अगर आपको बीच में फेलियर मिल गया, वहाँ से आपकी फास्ट लर्निंग होना शुरू हो जाएगी, right. Same as it is. यहाँ पर गौतम बुद्धा ने अपने एक, अपने एक लेसन्स में ये चीज़ बताया है, ठीक है। हर सुबह जब आप उठते हो, एवरी मॉर्निंग, ठीक है, every morning we are we are born again. हर सुबह जब आप उठते हो आपका एक नया जन्म होता है। इसलिए ये चीज़ मैटर नहीं करता कि आपने कल क्या अचीव किया था और आपने कल किया क्या था। इसको अगर मैं UPSC एस्पिरेंट के पर्सपेक्टिव से बताऊं, देखो समटाइम्स स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि पूरे वीकली बहुत टाइट शेड्यूल बना लेते हैं और बहुत इम्प्रेसिवली वो काम कर भी लेते हैं, right. End of the day होता क्या है कि सैटरडे को मान लो कि उन्होंने तीन आंसर राइटिंग का प्लान किया था और वो पांच आंसर राइटिंग कर लेते हैं, right. Because two answer writing extra वो परफॉर्म कर देते हैं तो संडे को वो थोड़ा ढीला फील करते हैं, राइट। सो आप लोगों को ऐसा नहीं करना है, जिस दिन ज़्यादा कर दिया उसके अगले दिन वापस से बेशक उतना ज़्यादा मत करो, बट करना ज़रूर है, आपको पॉज नहीं लेना है, ठीक है। अच्छा, ये पॉज नहीं लेना है, यहाँ से मेरे को एक और कोड याद आ रहा है। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक बार कहा था, compound interest applies from your consistency. जो भी कंपाउंड इंटरेस्ट अप्लाई होता है वो आपके कंसिस्टेंसी से अप्लाई होता है। इसको मैं इलेबरेट करता हूँ एक हिंदी लेसन्स के साथ। देखो, अगर एक धार हम पानी के, पानी का एक धार जो कि बहुत कमज़ोर होती है उसे किसी पत्थर के ऊपर गिराए तो वो बिखर जाती है, राइट। बट अगर यही process years of years regularly practice होती जाए उसी पर्टिकुलर पॉइंट पर, तो वही पानी की धार उस पत्थर के अंदर छेद कर देती है और उस पत्थर को फाड़ के दूसरे तरीके में निकल जाती है, उस पत्थर को चीर के दूसरे तरीके में निकल जाती है, दूसरे जगह पर बहना शुरू हो जाती है। अब यहाँ पर समझने वाली बात है, क्या पानी की ताकत बढ़ गई? नहीं, पानी की, पानी तो पहले भी कमज़ोर था, अभी भी कमज़ोर है। पत्थर पहले भी स्ट्रॉन्ग था, अभी भी स्ट्रॉन्ग है। पानी को स्ट्रॉन्ग बनाया उसकी कंसिस्टेंसी ने, राइट। अगर उसके पास कंसिस्टेंसी नहीं है तो पानी बिखर जाता, राइट। पानी को एक बार अगर पानी की धार पत्थर के ऊपर डालो तो वो बिखर जाएगा, बट उसकी कंसिस्टेंसी ने इत-, ऐसी पावर दिखा दी कि वो पत्थर को चीर के दूसरी तरफ में निकल आया, राइट। तो सेम एज इट इज़, आप जैसा आंसर राइटिंग कर रहे हो उसको करते रहो, जो आप स्टडी कर रहे हो उसको करते रहो। First attempt, second attempt, third, fourth, fifth, जितना अटेम्प्ट आपके पास है एटलीस्ट सारे के सारे अटेम्प्ट करते तक आप गिव अप ना करें, ठीक है। पूरा का पूरा अटेम्प्ट करें, एंड ऑफ द डे सफलता आपके तरफ आएगी। जितनी भी प्रैक्टिकल रीज़न है अगर उस तरीके से देखा जाए तो ये शॉर्ट शॉर्ट कोई भी ये बता सकता है, अगर मैदान में आप खुद हार ना मानो तो किसी ना किसी टाइम कहीं ना कहीं सक्सेस आप लोगों के लिए रखी गई है। इसके लिए आप जैक मा की बायोग्राफी देख सकते हो। जैक मा जैसे फेलियर्स एक टाइम पे बिलियनियर्स बन सकते हैं, तो उन्होंने बोला था कि मेरा सक्सेस कहीं पर रखा था हज़ारों फेलियर्स के बाद। सो, आप भी अपने अब कभी भी गिव अप ना करें, स्टडी करते रहे, स्टडी करते रहे, अपनी हैबिट बना ले स्टडी करने के लिए। आपका सक्सेस, आपका UPSC का जॉब, आपका UPSC का जो ड्रीम है वो ज़रूर फुलफिल हो जाएगा। So thank you for today, God bless you all.